हलो दोस्तों वेलकम करता हूँ मैं आपको आपके अपने यूटूब चैनल सिविल इंजीनियर एब बेज में तो दोस्तों जो हमारी आज की वीडियो है इसमें हम प्रेशर एंट इस मेजरमेंट के बारे में डिसक्स करने वाले हैं जो हमारा टॉपिक है प्रेशर एंट इस मेजरमेंट जिसमें हमारे पास मैनोमीटर वगएरा आ जाते हैं तो उसके बारे में आज हम डिसक्स करने वाली हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं पहले ही आपको पता होना चाहिए कि प्रेशर होता क्या है pressure क्या होता है और pascal's ना क्या होता है पहले हम इन चीज़ों के बारे में डिसकस करेंगे तो pressure क्या होता है normal force exerted by the fluid per unit area is called as pressure तो pressure क्या होता है यह होता है कि normal force जो exert करता है कोई भी fluid normal force exert करता है तो उसे हम pressure कहते हैं तो यह होना चाहिए यह normal force हमेशा याद रखना pressure क्या होता है यह normal force होता है normal force तो pressure आपको पता है pressure होता है force per unit area force per unit area तो इसका unit अगर आपको पता होना चाहिए unit है इसका newton per meter square newton per meter square तो यह चीज़ें आपको याद होनी चाहिए it is a scalar quantity यह हमेशा scalar quantity होती है इसका nature हमेशा compressive होता है क्योंके जो pressure होता है वो हमेशा compress करने की कोश इसका compressive होता है it has magnitude but no direction इसका magnitude होता है इसके बाद आ जाते हम Pasqualzla क्या बोलता है तो Pasqualzla क्या है Pasqualzla states that Intensity of pressure for a fluid equal in all the directions लेकिन 하는데 Vuld जो है वो rest में होना चाहिए अगर fluid हमारा rest में है fluid अगर REST में है और अगर हम इस fluid में यहां पर देखेंगे यहां पर यह जो point है इस पहो कितना pressure act कर रहा है तो pressure जो है वो हर एक direction में same होगा मतलब x direction में भी px अगर y direction में py लग रहा है और z direction में जो है pz लग रहा है तो इस point पे px is equal to py is equal to pz हर एक direction में equal pressure लगता है लेकिन condition क्या है condition है यह जो fluid है यह rest में होना चाहिए rest में होना चाहिए अगर एक fluid rest में है तो हर एक direction में pressure जो है वो same act करता है तो यह चीज़ आपको याद रखनी है fluid at rest fluid rest पे होना चाहिए मतलब कि जो भी तीन directions होती है हमारे पास px, py and pz जो हमारे पास है तो यहाँ पर px is equal to py is equal to pz मतलब कि हर एक direction में pressure जो है वो same होना चाहिए तो Pascal's law के basis पे हमारे पास एक छोटा सा numerical बन जाता है hydraulic press का hydraulic press का हमारे पास एक numerical बन जाता है तो यह आपको याद रखना है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक hydraulic press है मतलब कि हमें क्या है यहाँ पर हमें एक छोटा area लिया हुआ है और इस पर हम force लगा रहे हैं तो इस force की वज़ा से इस छोटे वाले area पे अगर हमारे पास आपको पताए हमारे पास pressure जो होता है वो force per unit area है अगर हम force बहुत ज्यादा लगा रहे हैं और area जो है वो बहुत कम है हमारे पास अगर हमारे पास area कम है तो pressure जो है fluid में वो ज्यादा आ जाएगा जब fluid में pressure ज्यादा आ जाएगा तो यह fluid लेकिन rest में है तो यहाँ पर भी जितना pressure यहाँ पर होगा छोटे area की वज़ा से यहाँ पर भी इस fluid पर भी pressure जो है वो same ही होगा तो इसकी वज़ा से अगर हमें किसी heavy object को भी उठाना है तो यहाँ पर pressure जो है यहाँ पर और यहाँ पर pressure जो है वो same है तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो हम किसी भी जो हमारे heavy object है उसको जो है lift कर सकते हैं तो ये बहुत सी चीज़ें जो होती है हमारे पास वो इसी base पे work करती है तो यहाँ पर हम क्या करते है हमें क्या करना होता है जो numerical में हमारे पास आजाता है हमें force दिया होता है और ये area दिया होता है तो हमें यह weight निकालना होता है कि कितना weight यह उठा सकता है तो आपको क्या करना है मतलब कि यहाँ पर जो pressure है वो यहाँ पर equal pressure होगा मतलब कि P by force अगर यहाँ पर F लग रहा है divide by A is equal to यहाँ पर weight है divide by यहाँ पर area A है weight upon area तो आपको यह formula लगाना है और यहाँ पर आपको यह weight निकालना है weight आजाएगा हमारे पास area into F divided by A तो यह आजाएगा हमारे पास weight कितना carry कर सकता है तो pressure at plunger जो हमारे पास plunger है वहाँ पर pressure हमारे पास जो है वो आजाएगा force upon area small area यह वाला जो छोटा area है तो pressure intensity at ram यह जो ram है जो इस load को carry करेगा वहाँ पर weight upon area आजाएगा तो अगर हमें यह weight निकालना है तो हम इसको इसके साथ equate करेंगे तो force per unit area is called weight upon area यह यह वाला area है यहाँ पर तो हमारे पास weight किसके बराबर आजाएगा यह area इस side लेके जाएगे तो हमारे पास weight आजाएगा capital A divided into F by A तो यह आजाएगा हमारे पास कि कितना weight हम carry कर सकते हैं तो यह आगे आपको hydraulic press numerical हम कैसे करते हैं तो इसके बाद आजाते हैं हमारे पास हमारे पास एक hydrostatic law होता है hydrostatic law क्या कहता है rate of increase of pressure in the vertical direction is equal to weight density of the fluid at that point मतलब क्या है हमारे पास हमारे पास अगर एक fluid है fluid है तो vertical direction में pressure increase होता है मतलब कि यह अगर fluid है हमारे पास तो यहाँ पर कम pressure होगा और यहाँ पर इससे ज्यादा pressure होगा यहाँ पर इससे ज्यादा pressure होगा यह कह रहा है कि हमारे पास अगर हमें यहां पर प्रेशर देखना है तो rate of change of pressure in vertical direction is equal to weight density, is equal to weight density, rate of change of pressure with respect to vertical distance, vertical distance यह हुआ, vertical distance is equal to weight density, weight density, तो हमारे पास weight density जो होता है, weight density अगर आपको याद है जब हमने पहला unit पढ़ा था, first वीडियो में, रोह जी के equal होता है, तो weight density हमारे पास रोह जी के equal है, dp by dz जो है, हम लिख सकते हैं, रोह जी के equal, तो हमारे पास dp जो आजाएगा, वो आजाएगा रोह g dz, तो यहां पर आप देख सकते हैं, यह हमारे पास equation आ जाएगी, तो यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा, dp by dz, rate of increase of pressure in vertical direction vertical direction मतलब dp by dz मतलब कि यह हमारे पास एक fluid है तो यहाँ पर हम vertical direction में इसको z लेके चलते हैं तो यहाँ पर अगर हमें निकालना है तो dp variation of pressure with respect to vertical distance is equal to weight density weight density आपको पता है यह rho g के equal होता है तो dp by dz जो है हमारे पास वो आजाएगा rho g के equal और अगर हमें फिर निकालना है यहाँ पर pressure निकालना है तो dp हमारे पास आजाएगा rho g dz तो इसको integrate करेंगे integrate करेंगे तो हमारे पास p आजाएगा p is equal to rho g integration of dz जो है वो z के equal आजाएगा तो उसी को हम pressure कहते हैं तो pressure आपने देखा होगा कि pressure क्या होता है हमारे पास rho g h हम generally लिखते हैं तो यहाँ पर मैंने लेकिन z लिखा हुआ है मैंने height को जो है वो z की termal मैं लिया हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते है pressure is equal to rho g h h मतलब यह height तो यह हमारे पास pressure आजाता है तो यह कैसे निकालते हैं हम hydrostatic law से निकालते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं z अगर हमें निकालना है vertical distance यह आ जाएगा p upon rho g जैसे कि हमें पता है z जो होता है यह pressure head हमारे पास होता है तो यह चीदें आपको याद रखनी है तो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा एक तो हमने pressure पढ़ा pressure क्या होता है pressure होता है normal force upon area newton per meter square unit आ जाएगा इसके बाद हमने क्या पढ़ा इसके बाद हमने पढ़ा pascal जला pascal जला में हमने क्या पढ़ा pascal जला में हमने पढ़ा कि अगर हमारे पास एक fluid rest में है तो यहां पर एक point पे जो all directions में pressure है वो same होगा मतलब कि PX is equal to PY is equal to PZ होगा at rest हमारे पास pressure जो है वो sub directions में same होता है तो इसके बाद हमने next पढ़ा pascal जला की एक application पढ़ा हमने hydraulic press पढ़ा hydraulic press में हमने देखा कि अगर हम यहां पर pressure upon area लगाते है तो weight हम carry कर सकते है upon area तो weight अगर हमें निकालना है तो वो आ जाएगा area into P by E तो यह हमें hydraulic press का फार्मला हमने पढ़ लिया इसके बाद हमने hydrostatic pressure hydrostatic law पढ़ा hydrostatic law हमारे पास क्या बोलता है change in pressure upon in vertical direction is equal to weight density is equal to weight density तो weight density हमें पता ही है rho g के equal है अगर आपको याद नहीं है तो पहले पहला वाला वीडियो आप देख सकते है तो dp जो है dp by dz हमारे पास rho g के equal आ जाएगा और dp अगर pressure हमें निकालना है तो वो आ जाएगा rho g dz के equal तो जब हम integrate करेंगे तो pressure हमारे पास क्या आ जाएगा rho g z के equal या फिर हम generally इसको p is equal to rho g h लिखते है h हमारे पास height है तो ये आपको ये चीतें पता होनी चाहिए इसके बाद मैं आपको एक और चीज़ बता रहा हूँ एक और चीज़ बता रहा हूँ अगर आपको आपको कभी कबार ऐसे questions objective में पूछे जाते हैं तो अगर आपको ये तीन जार्ज दिये हैं Sam size के जार्ज है तो यहां पर जार्ज मैं हमें जो है इस point पे यहां पर भी इस Sam height पे और यहां पर भी Sam height पे इनकी जो है अगर इनकी जो है height भी Sam ही है मतलब कि fluid जितना बरा हुआ है तो वो भी Sam ही है मतलब कि यहां पर भी pressure यहां पर भी pressure और यहां पर भी pressure Sam होगा Sam vertical height पे pressure जो है वो Sam होगा लेकिन अगर हमारे पास इसमें fluid different होगा तो यह fluid पे भी depend करता है तो अगर यहां पर कुछ heavy fluid है तो इसमें je pressure जयादा होगा और यहां पर इस से heavy fluid है तो यह पर इस से भी pressure जयादा होगा तो यह चीज़ें और आपको याद रखने है तो यह चीज़ें आपको पता होनी चाहिए इसके बाद आजाते है यूनिट्स आप प्रेशर प्रेशर के जो यूनिट्स होते है न्यूटन पर मीटर स्केर होता है हमारे पास यूनिट्स मैंने आपको पहले भी बताए प्रेशर क्या होता है हमारे पास फोर्स पर यूनिट एरिया तो प्रेशर की यूनिट्स होगी न् रखना है अगर आपको one pascal दिया होगा one pascal जो है वो one newton per meter square के equal होता है और एक kilo pascal जो है 10 raise power 3 pascal के equal होगा यहाँ पर भी kilo होता है वहाँ पर 10 raise power 3 होता है हमारे पास one mega pascal जो है 10 raise power 6 pascal के equal होता है और one bar जो है वह 10 raised power 5 pascal के equal होता है तो यह चीदे आपको वैसे पता ही होगी तो इसके बाद आ जाते हैं atmospheric pressure की जो values होती है यह आप से पूछी जाती है तो atmospheric pressure की जो values है यह आपको याद रखनी है अगर आपको atmospheric pressure की value याद रखनी है तो 1.01 into 10 raised power 5 pascal यह आपको पता ही होगा 1.01 into 10 raised power 5 pascal अगर हम kilo pascal के term में लिखना चाहेंगे तो 101.3 into kilo pascal मतलब क्या हम इसको 2 point आगे लेके जाएंगे तो यह आजाएगा 101.3 into 10 raised power 3 क्यूंकि हमने 2 point इसको आगे बढ़ाया है तो यह बचेगा 10 raised to 3 pascal तो 10 raised power 3 kilo pascal होता है तो 101.3 kilo pascal आजाएगा हमारे पास तो यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए इसके बाद आजाते हैं अगर हम bars की term लें atmospheric pressure को लिखेंगे यह सारी values जो है atmospheric pressure के values है 1.013 bar हम लिख सकते हैं और 76 cm of mercury column हम इसको कह सकते हैं या 760 mm of mercury column लिख सकते हैं cm और mm और अगर हम in terms of water column बोलेंगे तो यह आता है हमारे पास 10.3 meter height of water column तो यह चीज़ जो है आपको याद होनी चाहिए इसके बाद आजाते हैं हमारे पास इसके बाद की जो value इसके बाद की जो यहाँ पर का जो topic है बहुत ही important topic है एक है absolute pressure क्या होता है gorge pressure क्या होता है atmospheric pressure क्या होता है और vacuum pressure क्या होता है बहुत ही important topic है अगर आपको यह समझ में आ गया है मुझे लगता है आपका एक objective जो है वो clear हो जाएगा examination में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास क्या है एक है हमारे पास absolute pressure क्या होता है एक होता है हमारे पास vacuum pressure क्या होता है gauge pressure क्या होता है और atmospheric pressure क्या होता है तो पहले हम देखेंगे कि absolute pressure क्या होता है पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा Absolute Pressure क्या होता है Absolute Pressure होता है जो Zero Pressure Zero Pressure जो होता है अगर हम यहां से Major करेंगे तो इसको हम Absolute Pressure कहेंगे तो यह चीज़े आप याद रखिए कि अगर हम Perfect Zero से Pressure को Major कर रहे हैं तो वो होता है हमारे पास Absolute Pressure यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए तो Absolute Zero से अगर हम Major करेंगे किसी भी Pressure को वो आ जाएगा हमारे पास Absolute Pressure इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास लेकिन Atmospheric Pressure जो है वो कुछ Pressure होता है Atmospheric Pressure कुछ ज्यादा ही होगी तो इसके बाद आ जाते हम इसके बाद आ जाते इसके बाद उपर जो है कोई भी Pressure हम Major कर सकते हैं For example मैं आपको यहाँ पर बताऊ counted के अगर हमें Absolute Pressure Absolute Pressure Major करना है यहाँ पर अगर हमें इस पॉइंट पर Absolute Pressure Major करना है तो absolute pressure अगर हमें major करना है यहाँ से atmospheric pressure से उपर जो है इसको हम क्या कहींगे इसको हम gauge pressure कहते हैं यह चीज़ आप word रखना atmospheric pressure के उपर जो हम major करते है pressure उसे gauge pressure कहा जाता है और जो absolute zero से हम major करते है उसे हम absolute pressure कहते हैं तो पहले मैं आपको definitions बताता हूँ फिर मैं आपको समझाओंगा कि कैसे हम equations derive करते हैं It is the pressure with respect to absolute zero or complete vacuum Absolute zero pressure से अगर हम pressure measure करेंगे या complete vacuum से pressure measure करेंगे तो उसे हम absolute pressure कहते हैं It is actual pressure and is measured with aneroid barometer तो यह चीज़ आपको याद रखने हैं यह aneroid barometer से हम measure करते हैं क्या absolute pressure अगर हमें zero से measure करना है इसके बाद आजाते हैं हमारे पास vacuum pressure vacuum pressure क्या होता है It is pressure below the atmospheric pressure and is called as suction pressure or negative pressure तो atmospheric pressure मैंने आपको यह बताया यह हमारे पास atmospheric pressure है अगर हम atmospheric pressure से नीचे pressure measure करेंगे तो उसे क्या कहते हैं हम उसे हम vacuum कहते हैं vacuum pressure उसे हम vacuum pressure कहते हैं या फिर negative pressure कहते हैं या फिर section pressure कहते हैं तो यह चीदें आपको याद रखने है vacuum pressure क्या होता है atmosphere pressure से अगर हम नीचे major करेंगे तो उसे हम क्या कहेंगे vacuum pressure कहेंगे deficient अची तरह याद रखना क्योंकि इसके basic पे आपको last मैं objective question दो तीन बताऊंगा अगर आपको वो समझ में आगे तो आप का जो है यह concept clear हो जाएगा next आ जाते हैं हमारे पास gauge pressure क्या होता है gauge pressure क्या होता है it is the pressure with respect to atmospheric pressure as datum मतलब कि gauge pressure क्या होता है gauge pressure वो होता है अगर हम atmospheric pressure से उपर major करेंगे तो उसे हम gauge pressure कहते हैं मतलब कि हम atmospheric pressure को यहाँ पर datum मान के चलते हैं atmospheric pressure को यहाँ पर zero मान के चलेंगे और gauge pressure major करेंगे तो ये चीज़े आपको याद रखना है कि अगर हम absolute zero से major करेंगे तो वो क्या होता है वो होता है हमारे पास absolute pressure absolute pressure और अगर हम atmospheric pressure से नीचे की तरफ pressure major करेंगे तो उसे हम vacuum pressure कहते हैं और अगर हम atmospheric pressure के उपर की तरफ major करेंगे तो उसे हम gauge pressure कहते हैं ये तीन चीज़े आगर आपको याद समझ में आ गई तो gauj pressure जो होता है ये gauj pressure होता है ये manometer से हम major करते हैं या फिर burdens gauj एक instrument होता है जिसे हम major करते हैं इट इस positive, negative और zero ये positive भी हो सकता है gauj pressure ये negative भी हो सकता है और zero भी हो सकता है तो positive कहाँ पर होगा, negative कहाँ पर होगा अगर ये gauj pressure हम atmospheric pressure से उपर major करेंगे तो उसे हम positive pressure कहेंगे अगर नीचे की तरफ major करेंगे तो उसे vacuum pressure या negative pressure कहेंगे और अगर यहाँ पर atmospheric pressure के उपर ही major करेंगे तो वो आ जाएगा zero pressure तो gauge pressure क्या हो सकता है positive हो सकता है negative हो सकता है zero हो सकता है बहुत ही important point है objective में दो तीन बार पूछा भी गया है तो अब आपको क्या करना है अब आपको दो relations यहां पर find out करनी है यह है हमारे पास absolute zero pressure यह है हमारे पास atmospheric pressure और यह है हमारे पास जहां पर pressure हमें major करना है जहां पर pressure हमें major करना है for example हमें यहां पर pressure चाहिए तो pressure अगर हमें major करना है अगर हम यहां से देखें के यहां से यहां तक हमारे पास क्या आ जाएगा absolute pressure absolute pressure और यहां से यहां तक अगर हमें निकालना है तो वो आ जाएगा gauge pressure अब हमें यहाँ पर देखना है अगर हमें यहाँ का pressure निकालना है तो यहाँ का pressure absolute pressure किसके बराबर आ जाएगा P absolute आ जाएगा हमारे पास यहाँ से यहाँ तक हमारे पास क्या है atmospheric pressure तो absolute pressure अगर हमें निकालना है इस point का वो हम लिख सकते हैं atmospheric pressure, plus gorge pressure, तो P absolute, अगर हमें निकालना है, तो वो आ जाएगा, P atmospheric pressure, plus P gorge pressure, तो ये, ये एक relation है, बहुत ही important relation है, 5-10 बार question जो है, इस पे आया हुआ है, तो absolute pressure, अगर हमें निकालना है, वो आ जाएगा, atmospheric pressure, plus gorge pressure, तो ये हमने clear कर दिया, मुझे लगता है, आपको समझ में आ गया होगा, इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास, दूसरी condition, दूसरा formula क्या बन जाता है हमारे पास, अगर हमारे पास ये, क्या है, zero pressure है, हमारे पास, और, ये atmospheric pressure है, ये atmospheric pressure है, लेकिन अगर हमें यहाँ पर, अब pressure major करना है, तो अगर हमें यहाँ पर pressure major करना है, तो ये आ जाएगा हमारे पास, absolute pressure, absolute pressure, और, यहाँ से यहाँ तक, अगर हम देखेंगे, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास, atmospheric pressure के नीचे जो major करते हैं, उसे हम vacuum pressure कहते हैं तो अगर हमें ये इस point का pressure निकालना है तो वो आ जाएगा हमारे पास P absolute P absolute किसके बराबर आ जाएगा atmospheric pressure P atmospheric pressure यहां से यहां तक है minus करेंगे इसमें vacuum pressure minus करेंगे vacuum pressure vacuum pressure तो absolute pressure किसके बराबर आ जाएगा atmospheric pressure में से यह vacuum pressure निकालेंगे तो हमारे पास absolute pressure बच जाएगा तो I hope कि यह दो relations जो है आपको clear हो गई होंगी तो क्या हमारे पास है अगर हमें उपर निकालना है atmospheric pressure से उपर निकालना है तो हमारे पास absolute pressure जो आ जाएगा वो आ जाएगा atmospheric pressure प्लस gorge pressure atmospheric pressure प्लस gorge pressure हमारे पास यहां का pressure निकल के आ जाएगा और अगर हमें यहां पर ही atmospheric pressure से नीचे ही निकालना है तो हमारे पास absolute pressure किसके बराबर आ जाएगा atmospheric pressure मैंसे vacuum pressure को minus करेंगे तो हमारे पास absolute pressure आ जाएगा तो I hope की चीज़े आपको clear हो गई होंगी तो ये दो relations जो है बहुत ही important relations है आपको ये याद करनी चाहिए याद क्या करनी चाहिए अगर आपको concept समझ में आ गया इसके बेस पे आपको छोटे से numerical पूछे जा सकते हैं वाईसे तो ये एक्जाम में पीजो मीटर ही मुझे लगता है पीजो मीटर का ही पूछा जा सकता है और हमारे पास देखिए यहाँ पर हमारे पास एक पीजो मीटर लगा हुआ है यह हमारे पास एक पाइप है अगर हमारे पास यह पाइप है और पाइप के ऊपर हमने एक टूब लगाना होता है इसे ही हम पीजो मीटर कहते हैं तो पीजो मीटर यहां पर हमारे पास एक पाइप है पाइप के अंदर जो है लिक्विड जो है वो पास height है, अगर इतना height rise किया हमारे पास fluid, तो pressure हमारा किसके बराबर आ जाएगा, pressure आ जाएगा, rho हमारे पास pressure निकल के आ जाएगा, तो पीजो मीटर अगर हमारे पास है तो हमारे पास प्रेशर जो है वो रो जी एच के एक्वल होता है तो रो जी एच जो है लेकिन हमारे पास ये गौज प्रेशर हमारे पास होता है अगर हमें एबसलूट प्रेशर निकालना है तो absolute pressure के लिए हमें इसमें जो है atmospheric pressure को add करना पड़ेगा क्योंकि atmospheric pressure उपर से लग रहा होगा और ये हमारे पास gorge pressure है fluid की वज़ा से तो हमें अगर total pressure या absolute pressure निकालना है तो absolute pressure आजाएगा एक तो atmospheric pressure लग रहा है P atmospheric प्लस gorge pressure जो है वो rho GH के इकवर लग रहा होगा तो आपको generally जो है हमारे पास absolute pressure हमें निकालने को नहीं पूछता है हमें जो है gorge pressure ही निकालने के लिए पूछता है तो आपको ये याद रखना है P is equal to rho GH जो है हमारे पास pressure निकल के आ जाता है तो ये आपको याद रखना है कि अगर हमें absolute pressure निकालना है तो atmospheric pressure हमें add करना पड़ेगा इस rho g h में क्योंकि उपर से atmospheric pressure भी लग रहा होगा तो लेकिन हमारे पास generally gauge pressure ही हमें पूछा जाता है तो rho g h के equal होता है तो piezometer के बारे में आपको कुछ point सियाद रखने है जो objective point of view से important होता है piezometer is a device and is open at both the ends यह piezometer जो होता है हमारे पास यह यह जो चोटी छोटा tube होता है हमारे पास यह दोनुun side से open होता है मतलब इस side से भी open होता है इस side से भी open होता है one end is connected to the point where the pressure is to be measured and other end is open to the atmosphere एक end open होता है atmosphere में और एक end को हम connect करते है जहां पर भी 맞아요 measure करना होता है ये हमारे पास pipe है, pipe के अंदर हमने इसको insert किया तो हमें pressure निकल के आ जाएगा, हमें निकल के आ जाएगा कि ये fluid कितना rise करेगा इस Pizometer Tube में तो फिर हमें Pressure जो निकालना होता है हम Centra Pipe से निकालते हैं तो Centra Pipe से हमें Height देखना है कि कितना हमारे पास Rise किया है हमारे पास Fluid तो वही होता है हमारे पास Edge Use it for Small and Positive Pressure Measurement तो यह हम जो Use करते हैं यह Positive Pressure Measurement के लिए Use करते हैं और Small Pressure Measurements के लिए Use करते हैं If the Pressure is Large, Very Long Column of the Pizometer is Used तो यही जो है इसकी Disadvantage भी है कि हम Pizometer को क्यों ज्यादा Use नहीं कर सकते हैं क्योंकि अगर हमारे पास Pressure जो है जितना ज्यादा Pressure होगा उतना ज्यादा Fluid जो है वो Rise करेगा मतलब कि अगर इसमें बहुत ज्यादा Pressure है तो हमें बहुत ज्यादा लंबी Tube जो है चाहिए होगी क्योंकि इसमें Pressure जो है वो Fluid जो है वो ज्यादा Rise करेगा तो इसलिए ज्यादा बड़े Pressure हम Pizometer से Major नहीं करते हैं क्योंकि उसके लिए हमें फिर ज्यादा लंबी Tube यूज करने पड़ेगी क्योंकि जितना Pressure ज्यादा होगा उतना Fluid जो है वो Rise ज्यादा करेगा तो इसलिए हम ज्यादा बड़े Pressure जो है Pizometer से Major नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमें ज्यादा लंबी Tube चाहिए होती है इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास Next है हमारे पास YouTube Manometer YouTube Manometer तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह हमारे पास YouTube है इसको हम YouTube Manometer कहते हैं तो इससे हम क्या कर सकते हैं Pizometer से मैंने आपको बताया Positive Pressure ही Major कर सकते हैं लेकिन यह जो YouTube Manometer होए हमारे पास इससे हम positive pressure भी major कर सकते हैं और negative pressures भी major कर सकते हैं तो positive pressure और negative pressure दोनों major कर सकते हैं यह point आपको याद रखना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास यह pipe है pipe के साथ हमने क्या connect किया हुआ है तो हमने pizometer connect किया हुआ है तो pizometer जो हमने connect किया हुआ है जनरली जो है 플ूूट कौन सा यूज करते है मरकरी फ्लूट जो मैंने ब्लैक कलर से यहां पर दिखाया हुआ है तो यहां पर आप देख सकते हैं यह हमने हमारे पास पाइप है इसके साथ हमने यूटूब मैनोमीटर को कनेक्ट किया हुआ है तो यह जो है इसमें प्रशर होग यहां से rise करेगा, थोड़ा यहां पर rise करेगा, h2 height तक rise करेगा, अब अगर हमें pressure निकालना है, तो pressure निकालना है, तो यहां पर हमारे पास pressure PA होगा, तो हमने PA ले लिया, और अगर हम देखेंगे, यह Sam height पे है, तो यहां पर भी pressure हमारा PA ही होगा, तो इस point पे भी pressure हमारा PA ही हो और अगर हम देखेंगे यहां से यहां आ जाएंगे यहां से यहां आ जाएंगे तो प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा मैंने आपको अभी बताया फ्लूड में जब हम नीचे की तरफ जाते हैं नीचे की तरफ जाते हैं तो हमारा प्रेशर इंक्रीज होता है तो यहां पर हमार का प्रेशर निकल के आ जाएगा तो अगर हम यहां से यहां तक जाएंगे तो हमें रोह जी इस फ्लूड का डेंसिटी रोह ए इस फ्लूड का डेंसिटी रोह ए है जी एच वन एच वन तो हमें यहां पर प्रेशर निकल के आ जाएगा तो हमने यहां पर जो है प्रेशर निकल होगा क्योंकि fluid हमारा same ही है तो यह चीज़ आपको याद रखना है यूटूब manometer में हम हमें अगर इस fluid यहां पर यो है mercury है यहां पर और यहां पर भी mercury है तो मतलब कि यह एक ही same height पे है तो यहां पर जो pressure होगा वो यहां पर जो pressure होगा उसके equal होगा अब हमें यहां से उपर की तरब जाना है जैसे ही हम fluid में उपर की तरब जाते हैं तो हमारे पास यह जो pressure है वो decrease होता है तो मैंने आपको यहां पर दिखा दिया आप देखिए यहां पर मैं आपको दिखाऊंगा देखिए यहां यहां से यहां तक for example हमारे पास mercury है और यहां से यहां तक for example हमारे पास fluid है जिसकी density A है तो यहां पर मैंने आपको बता दिया यहां पर और यहां पर pressure A होगा pressure A प्लस यहां से यहां तक हम जा रहे हैं तो हम density जो pressure हमारा है वो increase हो जाएगा क्योंकि हम downward direction में जा रहे हैं तो pressure increase होगा rho A, G, H1 यहां पर भी हमारे पास mercury है तो यह एक ही level पर है हमारे पास तो pressure जो जितना यहां पर होगा उतना ही यहां पर होगा अब हमें यहां पर देखना है यहां से यहां तक ऊपर की तरफ जाना है तो यहां से यहां तक अगर हम जाएंगे तो हमें प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा तो हम इसको माइनस करेंगे रो मरकर यह हमारे पास है M, G, यह अगर H2 है फॉर एक्जांपल हमारे पास तो यह H2 आ जाएगा तो अगर हमें प्रेशर A निकालना है तो यह किसके एक्वल होगा यह एट्मास्पिरिक प्रेशर के एक्वल होगा लेकिन हम एट्मास्पिरिक प्रेशर को 0 मान के चलेंगे क्योंकि हम गाज प्रेशर निकाल रहे हैं तो हमें P A अगर निकालना है तो यह आ जाएगा इस साइड लेके जाएंगे तो हमारे पास रोह M, G, H2 माइनस रोह A, G, H1 के एक्वल आ जाएगा तो ऐसे हम जो है प्रेशर निकाल सकते हैं तो यही मैंने आपको बताया यहाँ पर प्रेशर A होगा यहाँ पर भी प्रेशर A होगा और यहाँ से यहाँ तक हम जाएंगे तो प्रेशर हमारा इंक्रीज हो जाएगा रोह G, H1 के एक्वल हो जाएगा और यहाँ से यहाँ जाएंगे तो यहाँ पर प्रेशर एक्वल होगा क्योंकि यह फ्लूड और यह फ्लूड सैम है और सैम लेवल पे है हमारे पास तो प्रेशर सैम होगा और यहां से अगर हम उपर की तरफ जाएंगे तो हमारा प्रशिक जो है वो क्या करेगा वो डिक्रीज करेगा तो माइनस में आ जाएगा तो मैंने इक्वल टू के इस साइड लिख लिए तो वो सैम ही होता है कि अगर हम या तो इस साइड माइनस रो एम जी एज टू लिखेंगे या फिर इस साइड लेके जाएंगे रो एम जी एज टू के इक्वल आ जाएगा तो प्रेशर एट ए अगर हमें निकालना है प्रेशर एट ए आ जाएगा रो एम एज जी एज टू तो यह इस साइड लेके जाएगे तो यह माइनस में आ जाएगा तो pressure rate A हमारे पास निकल के आ जाएगा तो यह है YouTube manometer से हम कैसे pressure major करते हैं तो इसके बाद यह जो next है next है हमारे पास differential manometer differential manometer जो है वो भी Sam आपको वही concept यहां पर भी लगाना है तो concept आपको Sam to Sam यहां पर भी Sam concept लगाना है तो यहां पर आप देख सकते हैं हमारे पास differential manometer जो है पहले ही आपको यह point यदद रखना है differential manometer जो है वो हम difference of pressure between the two points मतलब कि यहां पर एक point है यह फो हुष भी bit point है different point है तो हमें जो है इस point और इस point में कितना pressure difference है, इनको अगर देखना है, तो हम differential manometer use करते हैं, तो differential manometer जो है, वो same to same, ऐसे ही होता है, YouTube manometer, लेकिन हम क्या करते हैं, हम दोनु साइड से इसको pipe के साथ connect करते हैं, जिन pipes के बीच में हमें, difference of pressure major करना है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, यह हमारे पास, अगर pressure हमारे पास pa है, pa हमारे पास pressure है, और हमारे पास, यहां पर आप देखिए, यह अलग fluid भी हो सकता है, इसकी density rho a होगी, और यह अलग fluid भी हो सकता है, यह वाला होता है जो हम generally mercury लेते हैं रोह M हम इसको लिखेंगे तो अगर आप देखेंगे हमें pressure का concept वैसे ही चलना है जैसे मैंने आपको अभी बताया तो यहां पर आप देख सकते हैं pressure at A तो pressure at A same होगा यहां पर भी तो लिखा मैंने pressure at A अगर हम अब नीचे की तरफ जाएंगे नीचे की तरफ जाएंगे तो हमारे पास pressure क्या होगा वो increase होगा तो मैंने लिखा यहां पर density इसकी रोह A है g h x plus y x plus y जो है अब देखिए यहां पर यह जो है यह blue color में जो मैंने दिखाया हुआ है यह हमारे पास manometric fluid है जो की generally हमारे पास mercury होता है तो अगर हम यहां पर इस level से इस level तक जाएंगे तो यहां पर pressure same होगा क्योंकि fluid हमारे पास same है और level भी same है तो यहां पर pressure same होगा अब हमें क्या जाना है यहां से यहां तक जाना है यहां तक यह blue manometric fluid है अगर हम देखेंगे तो हम नीचे से उपर की तरफ जाएंगे तो हमारा pressure क्या करेगा degrees करेगा तो इसलिए मैंने minus लिखा इसकी density क्या है इस blue वाले fluid की density rho m g x के equal है तो मैंने minus किया क्योंकि हम नीचे से उपर की तरफ जा र density b है g y तो यहां पर आगर हमें pressure निकालना है तो यह आ जाएगा rho b g y और हमारे पास हम नीचे से उपर की तरफ जा रहे हैं तो हमारा decrease हो जाएगा pressure is equal to pressure at b यह किसके equal होगा pressure at b के equal तो यह सारा जो है equation आपको निकल के आ जाएगा तो यहां पर आगर आगर आपको difference आप pressure न जाएगा और फिर इसको इन सारी terms को इस साइड लेके जाएगे तो यह negative में आ जाएगा यहां पर negative में हमने लिख लिया है यह और यह positive में आ जाएगे तो यह positive में लिखा हुआ है तो हमें difference of pressure निकल के आ जाएगा तो generally आपको यह यह exam point of view से इतना complicated जो है numerical आप से नहीं पुछ points लिखे हुए है बहुत ही important points आपको generally जो है यह तो вызometer पे छोटा सा numerical पूछ लेगा यह फिर आपको क्या पूछा जा सकता है यह जो मैंने points लिखे हुए हैं इनी से आपको question पूछा जा सकता है पहला ही आपको जो है पहला ही आपको यह याद रखना है कि हमारे पास जो πीजोमीटर है पॉजिट्व प्रेशर मेजरमेंट के लिए हम यूज करते हैं या फिर गौज प्रेशर मेजरमेंट के लिए हम यूज करते हैं तो पीजोमीटर आपको याद रखना है पॉजिट्व और गौज प्रेशर मेजरमेंट के लिए हम यूज करते हैं. नेक्स्ट आ जाते हैं YouTube Manometer YouTube Manometer जो है ये दोनु पॉजिटीव प्रेशर एंड नेगेटीव प्रेशर दोनु को measurement करने के लिए हम use करते हैं इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास Inclinid Tube Manometer Inclinid Tube Manometer तो Inclinid Tube Manometer क्या होता है, Inclinid Tube ये जो YouTube Manometer होता है Sam to Sam ऐसे ही होता है हम ऐसे connect करते हैं इसको और फिर इसको यहाँ पर यह जो है inclined होता है तो inclined tube manometer आपको याद रखना है YouTube manometer की तरह ही यह positive pressure भी major करता है और negative pressure भी major करता है लेकिन यह inclination की वज़ा से जो है इसकी sensitivity ज्यादा होती है sensitivity ज्यादा होती है तो इस sensitivity ज्यादा होने की वज़ा से जो है हमारे पास हम accurate pressure major कर सकते हैं तो यह चीज़ आपको याद रखना है कि हमारे पास जो inclined tube manometer होता है यह Sam to Sam YouTube manometer होता है मतलब कि positive pressure भी major कर सकते हैं negative pressure भी major कर सकते हैं लेकिन इस inclination की वज़ा से sensitivity या fluid जो है वो increase हो जाती है इसलिए हम accurate pressure जो है इससे YouTube manometer से ज्यादा accurate pressure हम major कर सकते हैं अगर हमारे पास एक inclined tube manometer होता है तो यह आपको याद रखना है both positive and negative pressure mostly positive, generally हम positive ही लेते हैं लेकिन दोनों major कर सकते हैं but is more sensitive more sensitive का मतलब हो गया pressure हम ज्यादा accurately measure कर सकते हैं इसके बाद आ जाते हैं हमारे पास differential और inverted differential differential manometer जो मैंने आपको भी बताया यहाँ पर यह जो differential manometer है तो इसकी वज़ा से हम क्या करते हैं हम pressure difference को measure करते हैं तो pressure difference between the two points इससे हम measure करते हैं किससे differential और inverted differential manometer इसके बाद आजाते हैं हमारे पास Burden's Guards इससे हम क्या करते हैं? Pressure at a point major करते हैं एक point पे pressure अगर major करना है तो Burden's Guards यूज करते हैं इसके बाद आजाते हैं हमारे पास Mechanical Guards Mechanical Guards जो होते हैं उनसे हम High Pressure Major करते हैं High Pressure Major करते हैं Mechanical Guards आपको पता ही होने चाहिए जो generally हमारे पास जो जब हम tire को हवा बरवाते हैं तो उसके पास एक वो उस में भर देता है तो फिर देखता है कि pressure कितना है हमारे पास tire pressure कितना है तो वह होते है mechanical gauge यहाँ पर हम ज्यादा pressure major कर सकते हैं ज्यादा high pressure major कर सकते हैं लेकिन low precision अगर हमें precision कम भी हो तो हमें कोई फरक पड़ेगा मतलब कि अगर हमें पुरा accurate जो प्रेशर है वो नहीं major करना है तो हम mechanical gwiganjis use करते है ihr in deflectting needle होती है आपने देखा वोगा जो tire में हम बरवाते हैं उसमें deflecting needle होती है वो needle से pressure को major करता है तो reflecting needle होती tire pressure major करने के लिए आपने देखाॉगा mechanical gages high pressure को major करते हैं और low precision होती है मतलब कि ज्यादा accurate नहीं होता है तो ये points जो है इन points मैंसे ही ज्यादा तर आपको questions पूछे जाते हैं और अगर आपको एक और चीज आपको याद रखना है हाँ वो मैंने लिखी है यहाँ पर barometer जो है barometer आपको याद रखना है atmospheric pressure major करने के लिए हम barometer यूज करते हैं यह आपको वैसे पता ही होगा लेकिन पूछा जाता है atmospheric pressure तो barometer से हम क्या करते है atmospheric pressure major करते हैं तो यह चीज़ें जो है आपको बहुत ही important है और एक point और आपको याद रखनी है तो वो मैं आपको यहाँ पर ही बता देता हूँ शायद मैंने लही लिखा हुआ है जो mercury है mercury को हम क्यों use करते हैं mercury जो है इसको हम क्यों use करते हैं as manometric fluid manometric fluid क्यों use करते हैं इसकी कुछ जो है properties होती है जिसकी वज़ए से mercury को हम use करते हैं as manometric fluid तो mercury आप ने देखा वोगा जनरली हम YouTube manometer में भी मरकरी यूज़ करते हैं या हमारे पस rebellion tube manometer होता है उसमें भी mercury यूज़ करते हैं तो क्यों यूज़ करते हैं हमारे पस पहले ही जो हम fluid यूज़ करते हैं तो उसकी specific gravity ज्यादा होनी चाहिए specific gravity ज्यादा होनी चाहिए ये मैं अभी explain भी करूँगा आपके साथ एक तो specific gravity ज्यादा होनी चाहिए और होना चाहिए immisible with liquid immisible with liquid मतलब कि जिस liquid का हम pressure measure कर रहे हैं उसके साथ mix नहीं होना चाहिए दूसरी property है और तीसरी property है low vapor pressure ये तीन properties आपसे पूछी जा सकती है एक तो specific gravity ज्यादा होनी चाहिए immisible with liquid होना चाहिए and low vapor pressure होना चाहिए वो fluid जो है हम use करते हैं हम manometer में use करते हैं तो हमारे पास mercury जो होता है mercury में ये तीनों properties होती है इसलिए mercury को हम mercury को हम use करते हैं तो ये चीज़ आपको याद रखना है mercury को हम क्यों use करते हैं mercury को इसलिए use करते हैं specific gravity ज्यादा है ये fluid के साथ mix नहीं होता है and low vapor pressure होता है तो specific gravity क्यों ज्यादा होनी चाहिए यहां पर आप देख सकते हैं मैंने आपको अभी बताया अगर हम सीधा पीजो मीटर use करते हैं पीजो मीटर insert करते हैं अगर हमाई high pressure होता है तो high pressure की वज़ा से पीजो मीटरिक ट्यूब हमें बहुत ज्यादा लंबी होनी चाहिए तब जाके हम pressure major कर सकते हैं लेकिन जब हम YouTube manometer लगाते हैं अगर हमारे पास pressure बहुत ज्यादा भी होगा क्योंकि इसकी density बहुत ज्यादा होती है यहां पर हमने जो manometer fluid यूज किया हुआ है अगर इसकी density या specific gravity ज्यादा होगी तो यह ज्यादा rise नहीं करेगा यह कम ही rise करेगा तो कम rise करेगा कि मतलब कि हमारे पास tube की जो length है वो कम चाहिए होगी तो इसलिए इसकी specific gravity ज्यादा होनी चाहिए दूसरा यह इस fluid के साथ यह जो यहां से pressure की वज़े से fluid बाहर निकलेगा इससे mix नहीं होना चाहिए और इसका vapor pressure जो है बहुत कम होना चाहिए तो यह तीन चीज़े आपको याद रखनी है मैंने दो तिन पर यह objective question भी पूछा गया है कि जो हम manometric fluid यूज़ करते हैं उसमें कौन-कौन सी properties होनी चाहिए तो यह तीन प्रापरटीज आपको याद रखनी है यह तीन प्रापरटीज एक fluid में होनी चाहिए तो इसी के साथ मैंने आज की वीडियो में जो है complete कर लिया है किसको मैंने complete कर लिया है अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कीज़े शियर कीज़े अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल civil engineer FBH को थैंक्यू दोस्तो थैंक्यू पर वाचिंग दे वीडियो